कि नमस्का दोस्तों कि आज हमारे बीच में कॉंग्रेस कार्य समीति के सदस्य हैं और एनस्वाई के परभारी हैं कनहिया कुमार जी वो आज युवाउं से जुड़े हुए मुद्दे पर जो जबलंत मुद्दा है देश का उस पर आपसे बात करेंगे मैं उन्से नरोद करू सबसे पहले तो आप सब इस प्रेसवारता के लिए हैं इसके लिए आपको भूद भूद धन्यवाद जैसा कि आपको विनीत जी ने बताया आज हम लोग एक बहुत ही गंभीर और संबेदन सील विसाय पर यह प्रेसवारता कर रहे हैं आप में से बहुत सारे साथियों को य भारतिय नौजवानों को बंधक बना करके रखा गया है बंधक क्यूं बना करके रखा गया है क्योंकि हमारे देश में युवाओं के लिए मिर्त काल चल रहा है देश में तो नौजवानों के लिए मिर्त काल चली रहा था जिन नौजवानों को रोजगार नहीं मिल रहा है अब विदेशों में भी भारतिय नौजवानों के लिए मिर्त काल शुरू हो गया है रोजगार के बरे-बरे दाबे किये गए सरकार ने कहा कि हम हर साल दो करोड नौकरी देंगे अगर हर साल देश में दो करोड नौकरी दी जाती तो साइद ये इस्थिती पैदा नहीं होती आप जानते हैं कि रूस के पास पर्मानेंट आर्मी नहीं है ठेके पर आर्मी है हमारे देश में भी ठेके पर अगनी पत्योजना लाई गई है ठेके पर जवानों को बहाल किया जाएगा और वहाँ पर जबर्दस्ती भारतिय नौजवानों को एक तरीके से बंधग बना करके रखा गया है उसमें से सिविलियन वर्क में गुजरात का एक नौजवान नोट किजिएगा गुजरात मॉडल गुजरात का एक नौजवान उसकी दुखत मौत हो गई है और इस संबेदन सील विशय पर चारो तरफ चुप्पी है होता है न कि मोबाइल में एक वाइवरेशन मोड होता है और एक साइलेंट मोड होता है तो जब परचार की बात आती है फोटो आप का बात आता है तो परचार मंत्री सक्रिय हो जाते हैं vibration mode own हो जाता है और देश से जुरा होगा कोई विसए हो नوجवान से जुरा होगा कोई विसए हो तो silent mode पे चले जाते हैं ये कितनी गंभीर विसए है कि देश में अगर देश के नوجवान अपने इने देश के लिए सहादत दे रहे हैं, जान दे रहे हैं, तो यह बात समझ में आती है, कि यह देश भक्ती है, राष्ट के लिए जो है आप अपनी जान दे रहे हैं, दूसरे देश की लड़ाई में, दूसरे देश के वार में, भारतिये नौजवानों को क्यों जाना पर रह इसका एक सिधा संबंद ये है कि हमारे देश में जो नौजवानों के भविस्थ के साथ खिलवार किया जा रहा है जिस तरह से बेरोजगारी का दन्स उनको जहलना पर रहा है और आप सब जानते हैं कि पिछले 10 साल में बेरोजगारी दर लगभग दोगुनी हो गई है 45 साल में देश के इतिहास में इतनी बेरोजगारी कभी नहीं थी लाखों पद केंद्रिया विभागों में खाली है और सरकारी जो छेतर हैं राज सरकार के अधिन जो आते हैं उसकी तो हालत आप सब देखी रहे हैं कि क्या हो रहा है जब हमारी भारत जोरो न्याय यात्रा उत्तर प्रदेश से गुजर रही थी तो इलहा विस्विद्याला का एक नौजवान आया और कहा भहिया जितना इस देश में लव लेटर लीक नहीं होता है उससे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में क्वेस्चन पेपर लीक हो जाता है मतलब नौजवानों की स्थिती ये है कि एक तरफ या तो भरती नहीं की जाती है भरती की परकिरिया शुरू होती है तो प्रसन पत्र लीक हो जाता है और पूरी की परकिरिया जो है वो न्यालय के अधिन चली जाती है और आप भरती की परकिरिया और उसमें होने वाले प्र आचार हो रहा है और मैं आप सब लोगों से एक आकरा साजा करना चाहता हूँ अभी से कुछ महीने पहले ही एक घंटे से कम समय में एक नौजवान आत्महत्या कर रहे थे देश में अभी का आकरा ये है कि एक घंटे से कम समय में दो नौजवान आत्महत्या कर रहे हैं मतलब देश में रोजगार नहीं मिलेगा, तो देश में आत्म हत्या करने की स्थिती है. और रोजगार पाने के उडेश से, वार जोन में जाकरके, युद्धचेत्र में, दूसरे देश की सेना में, जबर्दस्ती जो है बंधक मना करके नौकरी करवाने की स्थिति पैदा की गई है और आप सब लोगों ने ये न्यूज भी साइद देखा होगा अखवार के किसी कोने में आखरी पिस्ट पे होगा कि एक एक न्यूज और चली थी कि इसराइल में लेवर नहीं मिल रहा है इसराइल को इसी लिए बहुत सारे माफिया देश में शक्रिया हो गए हैं अलग-अलग राजियों में और जो हमारे देश के नौजवान हैं उनको एक तरीके से उनकी मजबूरी का फाइदा उठा करके और एक कहावत आप लोगों ने सुना होगा मरता क्या न करता बहला फुसला करके सपने दिखा करके कि बिदेश में आपको नौकरी मिल रही है देश के नौजवानों के साथ उनके भबिस के साथ खिलवार किया जा रहा है और इसी करी में मैं एक बात और आपको जोड़ और आए दिन यह ख़बर सुनने को मिलती है फिर से ख़बार के किसी आखरी कोने में कि कभी अमरीका में जो है किसी नौजवान को किसी इनुवस्टी में मार दिया गया है भारतिया नौजवान को कभी अस्ट्रेलिया में मार दिया गया है कभी यूरोप के किसी कोने में मार इसमें जहड घोल रहे हैं और जिस तरह से देश में और बिदेश में भारतिय नौजवानों की जान ली जा रही है यह अपने आप में बहुत दुखत चिंता जनक और संबेंदन सील बात है इसी लिए हमारा यह कहना है कि देश में तो नौजवानों के लिए मिर्त काल चली र बहुत बहुत धन्यवाद और इस संबंद में जो भी आपके प्रशन होंगे उसका हम यथा संभव उत्तर देने का प्रियास करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद आपसे अनुरोद है कि इसी शूपे जो भी प्रशन है पूचिए बहुत जोलन्द मुद्दा है आपके प्रशन का देखिए इसको हम लोग इसके दो पहलू है पहला तो कोई अपना घरबार छोड़ करके कहीं और काम करने के लिए क्यों जाता है जब आपको अपने घरबार में रोजगार नहीं मिलता है जैसे मैं बिहार से हूँ सर हम लोगों को पढ़ने के लिए इलाज कराने के लिए हनीमून मनाने के लिए काम करने के लिए हर चीज के लिए बाहर जाना पड़ता है क्यों क्योंकि हमारे राज्य में अवसर नहीं है यह सच बात है बरना अपना घरवार छोर करके क्यों आएगा कोई पंजाब का कोई विक्ति तो बिहार में जा करके धान काट नहीं रहा है बिहार का ही लोग जा करके काट रहा है तो पहला मसला यह है कि अपने देश में इस देश के नौजवानों के लिए रोजगार नहीं है ये सबसे प्रमुख बात है दूसरा फिर मरता क्या ना करता जो काम मिल जाए सर यहीं हमारी इन्वस्टी के पीछे जो है बहुत सारी एंबेसी है लोग जो है रात को दो बजे से लाइन लगाते हैं बीजा लगवाने के लिए दो बजे से सारे आठ लाख लोगों ने जो है इंडियन पासपोर्ट छोड़ दिया है कहते हैं कि जो है अभीश में डंका बज रहा है सारे आठ लाख लोगों ने जो है इंडियन पासपोर्ट छोड़ दिया है फिर जहां जो काम मिल जाए और ठेके पे बाहर में आर्मी में भरती की जाती है हमारे देश में नहीं की जाती थी अब की जाएगी अभी इसकी शुरुवात हो गई है तो की ही जाती है इसराइल का मामला अलग है इसराइल में आर्मी में नहीं दूसरे काम के लिए डिफेंस से रिलेटेड नहीं बलकि और दूसरे सिविलियन काम के लिए भारतिय नौजवानों को अलग-अलग कमपनिया जो है देश के अलग-अलग शहरों में शक्रिया है किसी ना किसी कोने में तुरंत आईए मिंटों में भीजा पाईए कि विग्यापन के साथ दुकान खुले हुए है और भारतिय नौ होता है वो फस जाते हैं तो उसकी कोई जिम्मेवारी नहीं है उसकी कोई एकाउंटिबिलिटी नहीं है देखिए अब इस बात का जवाव एक्चुली हमारे सीनियर जैसंकर जी देते विदेश मंत्री वो है कि किस विजा पे ये लोग गए हैं सरकार का इस पे क्या स्टेट्मेंट है हम तो जो है इस देश का जिम्मेदार विपक्ष होने के नाते सरकार से यही सवाल कर रहे हैं कि भारत का कोई भी नागरिक दुनिया के किसी हिस्से में अगर मुश्किल में है तो उसको उस मुश्किल से निकालना सरकार की जिम्मेवारी है और हम आपको याद दिला दें यही परचार भी तो किया गया था मुझे याद है आप लोगों को भी याद होगा उत्रा खंड में तराश्दी हुई थी और जो है मोदी जी के लिए बड़ा बड़ा परचार हुआ था हर अखवार के प्रिष्ट पे छपा था कि खुद से हेलिकॉप्टर चला करके गए हैं मतलब हेलिकॉप्टर लेके गए हैं और गुजरातियों को निकाल करके ला रहे हैं दुनिया के किसी कोने में कोई गुजराती को कुछ हाय हो जाय तो मुदी जी परसनली जो है उसकी मदद करते हैं तो हम बस उनको याद दिला रहे हैं कि आपका यगून कहा है हम देखना चाहते हैं हम चाहते हैं कि देश के बाहर जो भारतिय नौजवानों के साथ देश के अंदर जो परिस्थिती है जिसके चलते उनको विदेश जाना पर रहा है तो उनके साथ अगर कुछ बुरा हो रहा है तो सरकार इसकी जिम्मेबारी ले ये तो सरकार बताए कि कैसे गए हैं, किस माध्यम से गए हैं, स्टूडेंट वीजा पे गए हैं, कि वर्क वीजा पे गए हैं, कि टूरिस्ट वीजा पे गए हैं, वीजा का कटेग्री का है, H1N1 कौन सा वीजा ले करके गए हैं, ये तो सरकार बताएगी, हम कैसे बता सकते है हम तो विदेश मंत्री हैं नहीं अच्छी बात है विकास दर बढ़ रहा है बहुत अच्छी बात है लेकिन अगर बेरोजगारी दर बढ़ रहा है तो चिंता की बात है महिलाओं के उपर होने वाले अपराध अगर बढ़ रहे है तो चिंता की बात है मजदूरों को अगर मजदूरी नहीं मिल रही है यह अप आपका अपना पैसा आपकी कमाई का एक हिस्सा काट करके सरकार के खाते में आपने जमा किया है और जब बेटी का साधी है मकान बनाना है बच्चा को पढ़ाना है कहीं एडमिशन लेना है तो PF का पैसा निकालने के लिए जा रहे हैं तो पैसा नहीं निकल रहा है तो हम कह रह करोड की ट्रिलियन प्राच करोड पांच ट्रिलियन की एकॉनमी हो गई तो यह 80 करोड लोग कौन है जो 5 किलो अनाज लेने के लिए खड़े हैं तो धन कहा जा रहा है किसके पास जा रहा है आंकरा उठा करके देखिए जीडीपी तो बढ़ रहा है लेकिन हमारा जेनरेशन ज और इसमें कोई ये कोई अंतर विरोधी बात तो है नहीं यह तो और अच्छी बात है तब तो सरकार अब ये बहाना नहीं लगाएगी कि हमारे पास पैसा नहीं है तब तो हम कह सकते हैं कि जीडीपी ग्रोथ अगर सारे 7% हो गया है तो फिस वो जो मांग है इस देश के वि अगरे स this economy में तो जा किस पास रहा है कि विरोजगारी क्यूं बढ़ रही है किसानों के आंदनी क्यू नहीं दूड़नी हो रही है MSP क्यू नहीं मिल रहा है और आप सब पत्रकार साथी एक बात याद दिला दू लाडली का कितना पर्चार किये थे लाडलाने लाडली कहा है लाडली में पैसा मिलना बंद हो गया है MSP पर जो वादे किये गये थे वो वादा तो छोड़ दीजिये गुजरात के मुख मंतरी थे मोदी जी तो प्रधान मंतरी मनमोहन सिंग जी को चिठ्ठी लिख करके कहा था कि MSP दुगनी कर दीचे अब तो मुहन सिंग जी प्रधान मंतरी है नहीं गुजरात के मुख मंतरी देश के प्रधान मंतरी बन गए है तो MSP क्यों नहीं लागू कर दे रहे हैं उसको कानूनी दरजा क्यों नहीं दे दे रहे हैं इसलिए जो है किसान आंदोलन कर रहे हैं नौजवानों की हालत देख लिजिए कि देश के किसी ना किसी कोने में भरती समय से हो एकजाम टाइम पे लिया जाए प्रस्ण पत्र लीक ना हो तो देश के किसी ना किसी कोने में जो है नौजवान और विद्यार्थी आंदोलन कर रहे होते हैं। GDP पढ़ा है बहुत बढ़िया लेकिन बेरोजगारी नहीं बढ़नी चाहिए। हिंसा कहीं भी हो बी-एच्यू में हो कि जे-अइपनी वे हो कि ए-म-ई-उ में हो इस में कानून विवस्था है जैसा कि पिताजी जो है मुख ग्री मंत्री है तो लौई और आडर है यह तो कहीं भी हिंसा क्यों हो हिंसा होने की जौरत क्या है इसमें कौन सी नई बात है मेडम कि उन्होंने चुनावी सबाव शुरू कर दी वो चुनावी मोड पर ही रहते हैं अब की बात बताईए अब की बात चार सो पार अगर हो जाता तो एन केन परकारेन किसी को भी आपको मालूम है बीजेपी ने आज किसको उरिशा में जोईन कराया है एक बीजेडी का एमेले जो भाजपा कारकरताओं के उपर गारी चड़ा दिया एक तो मुझे नहीं मालूम कि आजकल के नेताओं को गारी चड़ाने का क्या सौक है वो टेनी जी का बेटा किसानों पे गारी चड़ा दिया था तो ये बीजेडी का जो नेता है वो बीजेपी के कारकरताओं पे और प्रदान मंत्री जी चुनावी सभाओं में जा करके कहते हैं भाजपा कारकरताओं की पार्टी है उनके कार करता के उपर जो गारी चड़ा दिया उसको जॉइन करा लिया है क्यूं? 400 पार्क को लेकर के इतना कॉन्फिडेंट होते तो किसी भी अस्तर पे जा करके समझोता करते अभी आपने देखा कि बिहार में जो है नितीस कुमार को लेकर के क्या-क्या बोलते थे और अभी जो है सब एकदम सब बढ़िया एकदम स्वीट स्वीट सा हो गया है तो मुझे नहीं लगता है ये दावे हैं सुनते हैं हम भी आप भी सुनिए पहली लिस्ट की तयारी है आप लोग विपक्ष में हैं आपकी CEC कब होगी इसको लेकि कोई क्लारिटी नहीं है अलाइंस TMC के साथ वेस्ट बेंक ओल में होगा नहीं होगा कितनी चिंता करते हैं आप हमारी बहुत बहुत अच्छा लगा हम यह प्रेस कॉन्फरेंस यह प्रेस कॉन्फरेंस एक बहुत ही गंभीर और संबेदनसील विशेपे है चुनाव सीट नंबर के लिए प्रेस कॉन्फरेंस नहीं रखा गया है नंबर मैंने आपको बताया 20 भारतिय लोग रूस में फसे हुए हैं बंधक बनाये हुए हैं वे चारसो छोड़कर के बीस नंबर याद रखिए इसलिए नहीं जवाब दे रहा हूँ हैसा नहीं है कि हमको जवाब नहीं देने आता है जवाब दे सकते हैं लिए विसा कुछ और है ठीक है कनहिया जी कनहिया जी ये बताइए कि आपने का कि अमेरिका में भारतिय चात्रोक का मडर भी हुआ है संदिक्त परिस्थितियों में मौत भी हुए है ये जितने भी हाल के महीनों में मडर या संदिक्त परिस्थितियों में मौत हुआ है इसके पीछे विपक्ष के नाते आप कोई साजिस देख रहे हैं, फाउल प्ले देख रहे हैं, दूसरा सवाल है कि मोदी आपके छेतर में जा रहे हैं कल, आप पिछले बार वहां से लोकसभा का चुनाओ लड़े थे, इस बार कॉंग्रेस की टिकट पे बेगुस सराय से लड एक चिंता जनक और गंभीर परिस्थिती जो जरूर है, मान लीजिये कि मैं बार बार कहता हूं कि देश के भीतर की समस्या को बाहर जो घटनाएं घट रही है, उसके कॉंटेक्स में देखने पे चीजें आसानी से समझ में आती है, मैं बार बार कहता हूं मैं बिहार से जब बिहार में रोजगार नहीं है और हमको मजबूरी में बाहर जाना पड़ता है, वैसे ही भारत में अगर रोजगार की स्थिती होती है, तो भारतिया नोजवानों को बाहर नहीं जाना पड़ता है, पहली बात तो ये, दूसरी बात जब हम कहीं जाते हैं, तो आउटसा परिस्थिती है इस परिस्थिती में भारत की सरकार को एक्ट करना चाहिए हम ये मांग कर रहे हैं नहीं बस मैंने समझने के लिए उदारन दिया है फिलाल तो नहीं फिलाल तो हम रूस की बात कर रहे है सरकार से तो हम यही मांग कर रहे हैं कि आप यहीं रोजगार की विवस्था कीजिए भारतिय नौजवानों को किसी भी परिस्थिती में वार जोन में जाकर के काम करना पड़े यहां मिसाइल चल रही है गोलियां चल रही है लोग मारे जा रहे हैं चाहिए इस तरफ से मारे जाएं या उस तरफ से मारे जाएं हम यह नहीं कह रहे हैं लेकिन उसमें हमारे लोग जा करके क्यों अपनी जान कमाएं, उनको यहीं रोजगार दिलाएं और बस उनको हम वादा याद दिला रहे हैं, कि आपने तो कहा था, कि दो करोड नौकरी देंगे हर साल, तो दस साल आप पूरा होने को हैं, इस हिसाब से आप 20 करोड नौकरी पै कर रहे हैं, कि देश के नौजवानों के भविस के साथ खेलना बंद कीजिए, और युवाओं के लिए जो ये मिर्त काल चल रहा है, उस मिर्त काल को बंद करके ही, सही माइना में अमरित काल शुरू किया जा सकता है, ठीक, धन्यवाद, अब फिर कभी, इसी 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 जो आप से सवाल पूछा था, वो इसलिए पूछा था कि आप कह रहे हैं, मिर्त काल चल रहा है, मिर्त काल से चातो करें अमरित काल तब ही लाएंगे, जब सत्ता परिवर्तन करेंगे, आप विपक्ष हैं, तो आप क्या तैयारी कर रहे हैं, इस सत्ता परिवर्तन के लिए तुसके लिए दूसरे स्पोक्स परसन आगर के प्रेस कांफेशन्स करेंगे दन्यवाद